अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप सबका ITTEHAD NEWS में खैर ए मकदम। मोहम्मद फाजिल मंगलपेट की हत्या के मामले की जांच कर रही कर्नाटक पुलिस ने चार लोगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस सूत्रों ने मंगलवार को बताया कि आरोपियों को उत्तर कन्नड़, बेंगलुरु समेत विभिन्न जगहों से उठाया गया है। पुलिस विभाग ने फाजिल के परिवार के अनुरोध पर एसीपी रैंक के एक अधिकारी के नेतृत्व में हत्यारों को पकड़ने के लिए एक विशेष टीम का गठन किया था। पुलिस ने हत्या को अंजाम देने के लिए इस्तेमाल की गई कार को जब्त कर लिया है और वाहन के मालिक अजीत क्रस्टा 40 को गिरफ्तार कर लिया है। सूत्रों ने बताया कि हत्यारों के गिरोह के बारे में पुख्ता सुराग मिलने के कारण पुलिस मामले का पर्दाफाश करने को लेकर आश्वस्त है। उन्हें सुहास के नेतृत्व वाले गिरोह की भूमिका पर संदेह था, जो पहले एक हत्या और हत्या के प्रयास के मामलों में शामिल था। हालांकि गिरफ्तार किए गए लोगों की पहचान के बारे में अभी पुष्टि नहीं हो पाई है। पुलिस विभाग इस संबंध में दिन में बाद में घोषणा कर सकता है। फाजिल की 28 जुलाई को दक्षिण कन्नड़ जिले के सुरतकल कस्बे में हत्या कर दी गई थी। विपक्षी दलों ने हत्या मामले में निष्पक्ष जांच की मांग की थी। मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने कहा था कि पुलिस को जांच करने और हत्यारों को पकड़ने की छूट दी गई है। ऐसा संदेह है कि भाजपा युवा मोर्चा के सदस्य प्रवीण कुमार नेट्टारे की हत्या के प्रतिशोध में हिंदू कार्यकर्ताओं ने फाजिल की हत्या कर दी थी। मोदी ने 2014 के चुनाव प्रचार के दौरान हर साल दो करोड़ नौकरियां देने का वादा किया था। हाल ही में संसद में पूछे गए दो सवालों के जवाब में सरकार ने जो कहा वह केंद्र सरकार में नौकरियों के खाली पड़े पदों की भयावह तस्वीर को उजागर करता है। पहला प्रश्न हश एक आठ शून्य तीन का जवाब 27 जुलाई को दिया गया था, जिसमें पूछा गया था कि कितने लोगों ने केंद्र सरकार की नौकरियों के लिए आवेदन किया था और वास्तव कितने लोगों को स्थायी नौकरी मिली थी। जवाब में कार्मिक, लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय में राज्य मंत्री जो प्रधानमंत्री कार्यालय में राज्य मंत्री भी हैं, ने जवाब दिया कि 2014 और 2022 के बीच केंद्र सरकार की नौकरियों के लिए बाईस दशमलव शून्य छह करोड़ आवेदन आए थे। सरकार जिसमें से कुल सात दशमलव दो दो लाख लोगों की ही भर्ती कर पाई थी। इसका मतलब है कि लगभग शून्य दशमलव तीन प्रतिशत की भर्ती थी या प्रत्येक एक हजार आवेदकों में से तीन को नौकरी मिली थी।
केंद्र सरकार में रिक्तियों की कुल संख्या के बारे में एक अन्य प्रश्न हश चार सौ तिरसठ का उत्तर 20 जुलाई को दिया गया था। उन्हीं मंत्री ने जवाब दिया कि 1 मार्च 2021 तक केंद्र सरकार में चालीस दशमलव तीन पाँच लाख स्वीकृत पद खाली थे, जिनमें से तीस दशमलव पाँच छह लाख पद भरे गए थे, यानी करीब नौ दशमलव सात नौ लाख पद आज भी खाली पड़े हैं। संसद में दिए गए इन दो उत्तरों की व्याख्या कैसे की जा सकती है? सबसे तार्किक व्याख्या यह हो सकती है कि सात लाख लोगों की भर्ती के बाद सरकार में अभी नौ लाख से अधिक पद खाली पड़े हैं। बढ़ती बेरोजगारी। हालांकि हाल ही में प्रधानमंत्री ने घोषणा की थी कि 10 लाख रिक्त पदों को जल्द ही भरा जाएगा और ऐसा लगता है कि उन्होंने सभी मंत्रालयों और विभागों को ऐसा करने के लिए उपाय करने के निर्देश दिए थे। ये जवाब खुद देश में मौजूद बेरोजगारी के चौंकाने वाले स्तर को दर्शाते हैं। इससे यह भी पता चलता है कि बहुत बड़ी संख्या में ऐसे लोग हैं जो मामूली वेतन पर काम कर रहे हैं, लेकिन साथ ही वे बेहतर वेतन और सरकारी नौकरी से मिलने वाले विभिन्न सामाजिक सुरक्षा लाभों को पाने की आकांक्षा भी रखते हैं। दूसरे शब्दों में 22 करोड़ से अधिक आवेदक जो बेरोजगार भी हैं, साथ ही अल्परोजगार या प्रच्छन्न बेरोजगारों की श्रेणी का प्रतिनिधित्व करते हैं। जैसा कि नीचे दी गई तालिका में दिखाया गया है, जिसे मंत्री द्वारा दिए गए आंकड़ों से हासिल किया गया है, आवेदकों की संख्या में 2018 से 19 तक लगातार वृद्धि हुई। उस वर्ष इसने 5 करोड़ को छू लिया था। उसके बाद यह हर साल 2 करोड़ के निशान से थोड़ा नीचे रही है। आश्चर्यजनक रूप से नियुक्तियां एक उल्टी कहानी दिखाती है। वे 2014 से 15 में 1.3 लाख से लगातार घटकर 2018 से 19 में लगभग अड़तीस हजार पर रह गई, जिसके बाद भर्ती ऊपर और नीचे हुई। 2021 से 22 में फिर से केवल अड़तीस हजार लोगों को ही रोजगार मिला। ध्यान दें कि आम चुनाव मई से जून 2019 में हुए थे और यह वह वर्ष है जिसमें नियुक्तियों की संख्या सबसे अधिक है, यानी एक दशमलव चार सात लाख। ऐसा लगता होता है कि नियुक्ति संबंधी कुछ निर्णय राजनीतिक चुनावी कारणों से संचालित होते हैं। स्थायी रिक्तियां। केंद्र सरकार में मौजूद रिक्तियों के बारे में क्या? सबसे पहले यह ध्यान देने की जरूरत है कि ये केवल मंत्रालयों और विभागों की रिक्तियां हैं, न कि विभिन्न स्वायत्त निकायों और सरकार के अन्य अंगों की रिक्तियां हैं।
और जाहिर है, राज्य सरकार की रिक्तियां इससे अलग हैं। मंत्री ने मौजूदा रिक्तियों पर अपनी प्रतिक्रिया में मंत्रालयवार डेटा और कर्मचारी के स्तर के अनुसार श्रेणियों ए, बी, राजपत्रित और अराजपत्रित दोनों और सी अराजपत्रित का ब्यौरा दिया है। यह गोलमाल नीचे दी गई तालिका में दिखाया गया है। जैसा कि देखा जा सकता है, सबसे बड़ी संख्या में पद अराजपत्रित सी श्रेणी में है और इस खंड में रिक्तियां भी बहुत अधिक हैं, जो आठ दशमलव तीन छह लाख से अधिक है। कुल मिलाकर लगभग एक चौथाई सरकारी पद खाली पड़े हैं। ए श्रेणी में रिक्तियां बहुत कम हैं, केवल 18 प्रतिशत जो कि शीर्ष अधिकारियों वाले पद हैं। सरकार नौकरियों के बारे में प्रश्नों का उत्तर देते समय रोजगार सृजन या आय वृद्धि के लिए चलाई जाने वाली विभिन्न योजनाओं और कार्यक्रमों को गिनाती है, जिसमें सस्ते बैंक ऋण, मुद्रा या विक्रेताओं की योजना, उत्पादकता से जुड़ी प्रोत्साहन योजनाएं आदि शामिल है। हालांकि इस सब के बावजूद बेरोजगारी अभी भी पिछले दो से तीन वर्षों से सात से आठ प्रतिशत के आसपास मंडरा रही है और शहरी औद्योगिक क्षेत्र या सेवा क्षेत्रों, केंद्रों तथा कृषि में लोगों के बड़े पैमाने पर विस्थापन से नौकरियों का संकट बेरोकटोक जारी है। यह मोदी सरकार की व्यापक विफलता का संकेत देता है, जो हर साल दो करोड़ नौकरियां पैदा करने के वादे पर सत्ता में आई थी। साफ है कि केंद्र सरकार इसमें पूरी तरह विफल रही है। केंद्र सरकार की रिक्तियों और भर्ती के आंकड़ों से पता चलता है कि उन नौकरियों पर भी जिन्हें वह सीधे नियंत्रित करती है, उनके पास उन्हें भरने की इच्छाशक्ति या दूरदर्शिता नहीं है।